नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे University Update यूट्यूब चैनल में। और आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो common university entrance test PG में देने जा रहे हैं। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा जो हमारा 25 नंबर का पार्ट ए आने वाला है, जो पार्ट ए है जिसपे कह सकते हैं आप सभी जनरल पेपर, आखिर उसको कैसे क्रैक कर सकते हैं, कैसे उसको अच्छा कर सकते हैं। क्योंकि जितने भी बच्चे हैं पीजी वाले उन सभी का डोमेन तो मजबूत होता है, डोमेन वो अच्छे से पढ़ते हैं, जो उनका सब्जेक्ट से फॉर्म फिल करते हैं वो उनका अच्छे से पढ़ा होता है। पर बच्चों को दिक्कत कहाँ आती है पार्ट ए वाले में। तो पार्ट ए कैसे आपको सही करना है, कैसे आपको प्रिपरेशन करनी है, वह सभी को वो जितना भी पॉइंट है वो आज मैं इस वीडियो में पूरा क्लियर करूँगा। तो कैसे तैयारी करनी है पार्ट ए की, पार्ट बी तो हमारा ठीक है, अब जो हमारा समय रह रहा है हम पार्ट ए को कैसे सही कर सकते हैं, आखिर क्या क्या हम कीवर्ड्स को नोट करें और अच्छे से हम तैयारी करें और जिससे हमारा पार्ट ए अच्छा हो जाए, समझ गए। तो उसी के ऊपर आज हम बात करेंगे पार्ट ए कैसे अपना बेस्ट किया जा सकता है, कैसे अच्छे अंक प्राप्त किए जा सकते हैं पार्ट ए में भी। क्योंकि अगर आप जैसे देखेंगे कि JNU, JNU में अगर आप जाएंगे तो जैसे किसी स्टूडेंट का डोमेन मजबूत है पर उसका पार्ट ए कमज़ोर है तो उसको वहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है एडमिशन के दौरान। अगर जिस बच्चे का पार्ट ए भी मजबूत है, पार्ट बी भी मजबूत है, मतलब डोमेन भी और जनरल पेपर भी, तो उसको बहुत अच्छे से किसी भी अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाता है। तो पार्ट ए को समझते हैं पहले, आखिर कैसे इसको अच्छा कर सकते हैं। देखिए पार्ट ए में आपने देखा होगा लैंग्वेज कंप्रेंशन है, तो मतलब उसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों है। जिसकी इंग्लिश लेनी है वो इंग्लिश ले सकता है, जिसको हिंदी लेना है वो हिंदी ले सकता है। तो देखिए इंग्लिश और हिंदी में आपको करना क्या है, अगर आप हिंदी चूज़ करते हैं, जैसे कि ज़्यादातर बच्चे हिंदी चूज़ करते हैं, तो हिंदी के लिए मैं आपसे भी कह दूँ आदित्य पब्लिकेशन की एक बुक आती है हिंदी के लिए। तो उसमें क्या होता है, जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर होते हैं, जैसे कोई भी चैप्टर आप उठाएंगे, जैसे कि आप उठाएंगे सर्वनाम, तो सर्वनाम के जितने भी चैप्टर के क्वेश्चन आएंगे ना, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, जो भी कभी ना कभी किसी ना एग्जाम में आए हों आए हैं, तो वो सभी के सभी क्वेश्चन सर्वनाम के एक ही चैप्टर में होते हैं। तो उन सभी क्वेश्चन अगर आप कर लेते हैं, जैसे कोई भी इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आ गया संधि विच्छेद का या समास का, तो समास में जो भी चैप्टर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे जो प्रीवियस ईयर में आए हुए होंगे उनको उस बुक में दिया हुआ है। अगर अगर आप उन क्वेश्चनों को अच्छे से कर लोगे तो अगर वो पेपर में आएगा तो आप उसको अटैम्प्ट कर सकते हो। बहुत कम समय में आप इतना कर सकते हो, क्योंकि अभी जो समय देखा जा रहा है महीने भर का आपके पास समय होगा, समझ गए। तो महीने भर में आप ये कर सकते हैं कि कोई भी बुक है, जैसे आदित्य पब्लिकेशन के लिए हिंदी वालों के लिए मैं बता रहा हूँ, जो हिंदी की जिन्होंने लैंग्वेज में हिंदी चूज़ किया है, हिंदी इंग्लिश दोनों दिया होता है, हिंदी इसने चूज़ किया है, वो आदित्य पब्लिकेशन से अपनी हिंदी सुधार सकता है। फिर बात करें अब मैथ की, मैथ को क्या करना है, मैथ के लिए कैसे कैसे हम कर सकते हैं। देखिए मैथ के हमने क्वेश्चन देखे थे, मैथ के क्वेश्चन ज़्यादा थे नहीं, चार से पाँच क्वेश्चन थे और ज़्यादा भी मतलब हार्ड क्वेश्चन नहीं थे। जैसे कि मैंने कल आपको एम ए हिंदी का पेपर सॉल्व कराया था, तो हिंदी के पेपर में हमने देखा था ज़्यादा मैथ के क्वेश्चन इतने हार्ड नहीं थे, दो तीन मतलब आए तो केवल तीन ही चार क्वेश्चन देखने को मिले थे। तो उन तीन चार क्वेश्चनों में भी देखने को मिला, एक दो क्वेश्चन तो आप कर लेंगे, एक दो क्वेश्चन थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। तो मैथ की इतनी प्रिपरेशन अभी करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैथ का सिलेबस भी बड़ा है और एक दो चार चार तीन चार पाँच क्वेश्चन के लिए अभी पूरा सिलेबस पढ़ो तो पॉसिबल नहीं है।
समझ गए? बाकी जिसकी मैथ ठीक है वो क्या कर सकता है, मैथ की जो रिवीजन कर ले, समझ गए, चैप्टर की रिवीजन कर ले, रिवीजन कर लिए हो तो मॉक टेस्ट लगा ले वो मैथ के लिए। और मैथ भी ज़्यादा हाई लेवल की नहीं, एम टी एस लेवल की अगर आप मैथ कर लेते हैं तो अच्छे से निकल जाएगा। जो क्वेश्चन है तीन चार पाँच क्वेश्चन है जो छोड़ भी दोगे अगर तो उससे कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि आपको देखिए मजबूत क्या क्या करना है। हिंदी को आप बढ़िया कर लीजिए, हिंदी बढ़िया कर लीजिए। रीजनिंग के रीजनिंग के क्वेश्चन भी ज़्यादा हार्ड नहीं थे, नंबर सिस्टम वाले थे। नंबर सिस्टम के चैप्टर उठा लो, नंबर सिस्टम में जो भी एसएससी में क्वेश्चन आए उनको तीन चार दिन देख लोगे तो नंबर सिस्टम के क्वेश्चन हो जाएंगे आपके। जो वर्ड वाले आते हैं ए बी सी डी वाले अरेंज करने के लिए वो क्वेश्चन थे, दो एक दो क्वेश्चन दिया हुआ था वो, तो चार से पाँच क्वेश्चन आपके रीजनिंग के आते हैं। तो उन क्वेश्चनों के लिए आप क्या कर सकते हो, प्रीवियस ईयर के पेपर देख लो जो एसएससी के हैं एमटीएस लेवल तक के, उनको जो उसमें जो नंबर सिस्टम के क्वेश्चन आते हैं या अल्फ़ाबेट के क्वेश्चन हैं उन सभी को कर लो, मतलब दो दो तीन नंबर आपके वहाँ से जनरल पेपर के बन जाएंगे, क्योंकि एक दो चार से पाँच क्वेश्चन आपको रीजनिंग के देखने को मिलेंगे, आप तीन से चार क्वेश्चन ईजिली कर जाओगे। हिंदी कर लोगे, हिंदी में आपके पाँच के पाँच नंबर बन सकते हैं अगर आप हिंदी आदित्य पब्लिकेशन से पढ़ ले तो हिंदी बढ़िया तरीके से, चार से पाँच छः नंबर की हिंदी थी उसमें पेपर में लास्ट ईयर के जो मैंने देखा था, तो पाँच से छः छः सात नंबर आप आराम से कर लोगे। रीजनिंग का भी यही सीन है, रीजनिंग को भी कर लोगे। फिर आती है मैथ की, तो मैथ की आपको मैंने आपको बता दिया दो तीन चार क्वेश्चन रहेंगे और जिससे हो जाते हैं ठीक है, नहीं भी आते हैं तो छेड़ना नहीं है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग आपको ये भी पता है, नेगेटिव मार्किंग में कुछ भी क्वेश्चन को हम गलत नहीं करेंगे, जो आपको आता है उन्हीं क्वेश्चनों को करेंगे। समझ के मैंने तो आपको क्या क्या बता दिया, हिंदी बता दी, रीजनिंग बता दिया और आपको मैथ। तो अब हम बात करें देखिए इंग्लिश वाले जो इंग्लिश लिए हैं, तो इंग्लिश में भी मैं आपको बता दूं इंग्लिश के ज़्यादा क्वेश्चन थे नहीं, क्योंकि जो मैंने पेपर खोला था वो हिंदी लैंग्वेज का क्वेश्चन था, वो हिंदी मतलब बच्चे ने चूज़ कर रखी थी, उसमें हिंदी के क्वेश्चन थे। अगर आप इंग्लिश भी लेते तो इंग्लिश में भी ज़्यादा आपको हार्ड देखने को नहीं मिलेगा, इंग्लिश भी आपकी हिंदी ही जैसी आएगी, नॉर्मल आएंगे, आपको एडवर्ब पूछ पूछ लेगा, एडजेक्टिव पूछ लेगा, सेंटेंस को सही करने के लिए पूछ लेगा, या कुछ भी मतलब जो भी इंपॉर्टेंट है इंग्लिश के अंदर वो ज़्यादा हाई लेवल का नहीं है, थोड़ा लो ही लेवल का पूछा जा रहा है आपको, जितना ज़्यादा नहीं है। एंटोनियम सिनोनियम है, बस ज़्यादा नहीं था उसके अंदर, समझे। इससे ज़्यादा क्वेश्चन तो आपका नहीं बनने वाला इंग्लिश के अंदर, तीन से चार पाँच नंबर के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे पार्ट ए में, पच्चीस नंबर का ही होने वाला है। ये हो गया आपका, हिंदी भी बता दी मैंने, रीजनिंग भी बता दी, मैथ भी और इंग्लिश भी। अब बात करें जीएस का पैटर्न, तो जीएस को आप क्या कर सकते हैं, जीएस में कैसे क्वेश्चन अटैम्प्ट करें, कैसे मतलब कर सकते हैं। तो जीएस के लिए मैं आपको बता दूँ कम समय में आप क्या कर सकते हैं, आप जो भी छः महीने की जो भी बुक हो जिसके अंदर करंट अफेयर आई हो छः महीने की, तो अभी आपका एग्ज़ाम कब है, जून में है, तो जून में एग्ज़ाम है तो मतलब आपको जून तक की नहीं पढ़नी, क्योंकि जून में तो पेपर है ही, वो आपका जो पेपर है वो मई में बनना शुरू हो जाएगा। तो आपको कब से उठानी है पता है, आप उठा लीजिए जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, ये तीन चार पाँच महीने की आप तीन चार महीने के आराम से पढ़ लीजिए आप, जनवरी से लेके अप्रैल तक की, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल तक की तीन चार महीने की पढ़ लीजिए करंट अफेयर। करंट अफेयर में करंट अफेयर में पढ़ना क्या क्या है, करंट अफेयर में पढ़ना मतलब जो खेल के संबंधित हैं, खेल संबंधित पढ़ लेना, और जो जितने भी मतलब इंपॉर्टेंट जो खेल हुए हैं और जो जो उसके अंदर बुक्स निकली हैं उन सभी के बारे में पढ़ लेना, जो भी करंट अफेयर में है। करंट अफेयर में ये पॉइंट थोड़े ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। बाकी यही ज़्यादा जो मैंने देखा था कल के पेपर में, जो उसमें यही सब था, खेल के बारे में क्वेश्चन थे और आपके जो उद्यान है, उद्यान कहाँ पे कौन कौन से हैं वो क्वेश्चन थे। ज़्यादा क्वेश्चन थे नहीं, तीन से चार क्वेश्चन थे उसके अंदर। पच्चीस नंबर में यही आपको सब देखने को मिलेगा। और ये पच्चीस क्वेश्चन जो ऐसे हैं, इनको मतलब कम समय में अच्छे से अच्छे करना, स्कोर करना चाहते हो तो आप स्कोर कहाँ कहाँ से कर सकते हो। हिंदी में कर सकते हो स्कोर अच्छा, रीजनिंग में स्कोर अच्छा कर सकते हो, और ज़्यादा से ज़्यादा मैथ में, समझ गए, मैथ में हिंदी इंग्लिश दोनों मतलब ऑप्शनल है, आप हिंदी लो या इंग्लिश लो, बात एक ही है। हिंदी रीजनिंग और आपका मैथ अगर आप बढ़िया कर लेते हो तो मैथ भी हो जाएगा। और बाकी बात रही जीएस की, समझ गए, ये तीन चार चीज़ें आपको समझनी है और आप अच्छे से ऐसे कर लीजिए। इतना आप करेंगे तो आपका मतलब पच्चीस नंबर में से अगर आप अच्छा कर जाते हैं स्कोर तो कम से कम नहीं, कम से कम नहीं तो आप पंद्रह से पंद्रह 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 नंबर आराम से ले आओगे अगर आप अच्छे से तैयारी कर लेते हो, अच्छे से इतनी चीज़ें कर लेते हो। क्योंकि रीजनिंग है, रीजनिंग को अगर आप दस पंद्रह दिन कर लोगे तो केवल जो जो क्वेश्चन उसमें आ रहे हैं, समझ गए। अगर आपको पार्ट ए का डिटेल वीडियो चाहिए कि आखिर क्या क्या क्वेश्चन आ ही रहे हैं, क्या क्या क्वेश्चन आ रहे हैं तीन चार पेपरों में, तो उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बता बना दूंगा। अगर आपको पार्ट ए की पूरी कंप्लीट वीडियो चाहिए कि मतलब कौन कौन से सेक्शन से कहाँ से क्वेश्चन आ रहा है, किस किस सब्जेक्ट में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आया है। बाकी मैंने ओवरऑल ऊपर का व्यू दे दिया मैंने आपको कि हाँ ये ये इन इन सब्जेक्ट से क्वेश्चन आए, इन इन सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ लो, समझ गए। ये सारा पार्ट ए की डिटेल वीडियो, डिटेल मतलब मैंने आपको बता दिया ऐसे ऐसे आपको पढ़ना है, किस किस बुक से भी और कैसे कैसे करना है, समझ गए। जीएस का भी मैंने आपको बताया, जीएस करंट अफेयर का भी, रीजनिंग का भी, हिंदी का भी, मैथ का भी, तीनों चारों मैंने अच्छे से बता दिया। डोमेन अपना तो आपने पढ़ ही रखा है, डोमेन को ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करते चले जाओ, मॉक टेस्ट लगाते चले जाओ, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना। अभी नया सिलेबस उठा के मत पढ़ना, महीने भर इसी को अच्छे से पढ़ लो। और पेपर बहुत हाई लेवल का नहीं बनता है कि मतलब बहुत हाई लेवल का है, लो ही लेवल का रहता है, पर जो भी आपने पढ़ा उसको अच्छे से आपकी पकड़ होनी चाहिए उस सब्जेक्ट पर, तो आप अच्छे से क्रैक एग्जाम कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी अच्छे से तैयारी करिए, जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी CUCET के रिगार्डिंग आप सभी को मैं इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा। चैनल पर बने रहते हो तो आपको जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर उसको कमेंट कर दीजिए, समझ गए दोस्तों। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।